तो हाय दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए video पे। तो आपको तीस हजार के अंडर में एक अच्छा सा smartphone चाहिए और आप कंफ्यूज तो हो ही रहे होंगे कि कौन सा smartphone आपको लेना चाहिए। देखिए, कंफ्यूजन लाजमी है, कोई भी हो सकता है, because इस बजट में फोन ही इतना है ना कि कोई भी नॉर्मली कंफ्यूज हो सकता है। बट आपको कंफ्यूजन में पड़ने की कोई भी जरूरत नहीं है, आपको इधर उधर भटकने की कोई भी जरूरत नहीं है। मैंने इस video में आपके लिए टॉप फाइव बेस्ट smartphone को सेलेक्ट किया है, जिसे आप खरीद सकते हैं अभी के टाइम पे तीस हजार के अंडर में। इसमें कैमरा, परफॉर्मेंस, डिस्प्ले वगैरह एकदम तगड़ा लेवल का मिलेगा। ओवरऑल इस बजट के हिसाब से सभी फीचर्स एकदम तगड़ा लेवल का दिया गया है और इन सभी फोन्स के बारे में डिटेल्स में बताएंगे आज के इस video में। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज का वीडियो को। और हाँ, मैंने किसी भी फोन्स को रैंक नहीं किया है, सभी फोन अपने जगह पे बेस्ट है। अगर आपको तीस हजार रुपया में ही एक अच्छा पावरफुल smartphone चाहिए तब आप ले सकते हैं iQOO Neo seven five G को। दिखने में ये फोन तो खूबसूरत लगता ही है, बट फीचर्स वगैरह भी इस फोन का एकदम तगड़ा लेवल का दिया गया है। क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है, चलिए डिटेल्स में जानते हैं। अब तो स्टार्ट करते हैं इस फोन का परफॉर्मेंस से। इसमें MediaTek Dimensity eight two hundred वाला चिपसेट देखने को मिलेगा। जी हाँ, यह एक फाइव जी प्रोसेसर है एंड यह प्रोसेसर फोर नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है, यानी कि पावर एफिशिएंट प्रोसेसर है। और आपको बता दें कि आठ लाख तीस हजार के आसपास इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। प्रोसेसर एकदम तगड़ा लेवल का मिलेगा, जिससे आप अच्छा खासा गेमिंग इस फोन में कर सकते हैं। अगर आपको तीस हजार के आसपास में एक अच्छा गेमिंग फोन भी चाहिए तो इसके लिए भी ये फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। गेमिंग के लिए भी ये फोन सही होगा। अब बात करते हैं इस फोन का बैटरी का, तो इसमें फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी मिलेगा, जो कि सपोर्ट करता है वन ट्वेंटी वाट का चार्जर को। और बताया जाता है ये चार्जर दस मिनट में आपके फोन को लगभग फिफ्टी परसेंट चार्ज कर देगा और लगभग पच्चीस मिनट में हंड्रेड परसेंट चार्ज करके दे देगा। तो ये चीज नो डाउट काफी बढ़िया है। अब बात करते हैं इस फोन का कैमरा का, तो इस फोन के पीछे के साइड जो है ना तीन कैमरा मिलेगा। मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा दो मेगापिक्सल का है जो कि मैक्रो सेंसर है, और थर्ड कैमरा भी दो मेगापिक्सल का है जो कि डेप्थ सेंसर है, और सेल्फी कैमरा जो है ना वो 16 मेगापिक्सल का है। मेन कैमरा का 1.8 का अपर्चर है एंड उन्हीं में OIS का भी सपोर्ट मिलेगा। पीछे का कैमरा से मैक्सिमम 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर, और फ्रंट कैमरा से मैक्सिमम टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर। एंड इस बजट के हिसाब से कैमरा भी जो है ना इस फोन का सही मिलेगा। बात करते हैं इस फोन का डिस्प्ले का, तो इसमें 6.78 इंच का full H D plus AMOLED display देखने को मिलेगा। इसमें 120 हर्ट्ज का ही रिफ्रेश रेट एंड 300 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। तेरह सौ निट्स का पीक ब्राइटनेस है एंड इसमें H D R ten plus का सपोर्ट भी मिलेगा। डिस्प्ले जो है ना इस फोन का नो डाउट एकदम तगड़ा लेवल का मिलेगा। अब बात करते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का, तो इसमें आठ जीबी का रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। इसके अलावा बिल्ड क्वालिटी की बात करेंगे तो ये फोन पॉलीकार्बोनेट बॉडी के ही साथ आता है। प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। एक सौ तिरानवे ग्राम इस फोन का वेट एंड eight point six M M का थिकनेस है। वेट और थिकनेस जो है ना इस फोन का एवरेज टाइप का है एंड डिजाइन वगैरह इस फोन का दिखने में बढ़िया लगता है, फिर भी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। इसके अलावा इसमें हेडफोन जैक नहीं मिलेगा, नहीं एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन मिलेगा। स्टूडियो स्पीकर्स मिल जाएगा, फेस अनलॉक का सपोर्ट है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सेंसर भी मिलेगा। यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो फनटच थर्टीन के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड थर्टीन पर बेस है। आइए फिर बात कर लेते हैं आखिरी में इस फोन का प्राइस का, तो इस फोन का बेस वेरिएंट का प्राइस फिलहाल के टाइम पे तीस हजार तीन सौ रुपया है। इस फोन का टॉप वेरिएंट भी आता है बारह दो सौ छप्पन, जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे पैंतीस हजार के आसपास में है। तो अगर आप इस फोन को लेना चाहे तो आप अपने बजट के हिसाब से वेरिएंट को चूज कर सकते हैं। तो फिर चलिए video में आप थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
अगर आपको तीस हजार रुपए में कोई तगड़ा लेवल का हैवी स्मार्टफोन चाहिए तब आप ले सकते हैं मोटोरोला एज फोर्टी। दोस्तों इस फोन में जैसा फीचर्स दिया गया है ना वो और भी महंगे महंगे फोन में देखने को मिलता है। नो डाउट ये फोन एक अच्छा स्मार्टफोन है इस बजट के हिसाब से। तो क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है इसमें, चलिए जानते हैं डिटेल्स में। तो स्टार्ट करते हैं इस फोन का डिस्प्ले से ही। तो इनमें सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंच का full H D plus P OLED display देखने को मिलेगा। इसमें एक सौ चौवालीस हर्ट्ज का screen refresh rate and three sixty hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। ट्वेल्व हंड्रेड निट्स का ब्राइटनेस है एंड इसमें H D R ten plus का सपोर्ट भी मिलेगा और यह एक एट बिट डिस्प्ले है। तो डिस्प्ले इस फोन का बढ़िया तो मिलेगा ही एंड स्मूथनेस ब्राइटनेस वगैरह एकदम तगड़ा लेवल का है इस फोन का। अब बात करते हैं इस फोन का कैमरा का। तो इस फोन के पीछे के साइड जो है ना ज्यादा कैमरा तो नहीं मिलेगा, बट जितना भी कैमरा है सब यूज का कैमरा है। I mean dual rear camera setup देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरा पचास मेगापिक्सल का है, second camera ultra wide camera है जो कि तेरह मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा वो बत्तीस मेगापिक्सल का है। मेन कैमरा का वन पॉइंट फोर का अपर्चर है एंड ओ I S का भी सपोर्ट मिलेगा उसमें ही। आप रियर एंड फ्रंट कैमरा से दोनों कैमरा से मैक्सिमम फोर के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर और पीछे का कैमरा से टेन एटी पर भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर एंड सिक्सटी एफपीएस पर। और फ्रंट कैमरा से टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं केवल थर्टी एफपीएस पर। एंड इस बजट के हिसाब से नो डाउट कैमरा इस फोन का काफी बढ़िया मिलेगा। अब बात करते हैं इस फोन का परफॉर्मेंस का। तो इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 8020 वाला चिपसेट देखने को मिलेगा। यह भी एक फाइव जी प्रोसेसर है एंड यह प्रोसेसर सिक्स नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है और लगभग छह लाख अठासी हजार के आसपास अंतुतु स्कोर भी है। प्रोसेसर जो है ना इस बजट के हिसाब से सही है। एंड बैटरी की बात करेंगे तो इसमें चवालीस सौ एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है अड़सठ वाट का चार्जर को। एंड चार्जर जो है ना बढ़िया है, आपके फोन को फास्ट चार्ज करके दे देगा। रैम स्टोरेज की बात करेंगे तो इसमें आठ जीबी का रैम एंड दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। इसके अलावा बिल्ड क्वालिटी की बात करेंगे तो इस फोन का बैक साइड जो है ना वो प्लास्टिक का बना हुआ है। दूसरा वेरिएंट का बैक साइड वो इको लेदर का बना हुआ है एंड एल्यूमिनियम का ही फ्रेम है। डिजाइन वाइज ये फोन देखने में खूबसूरत लगता है, फिर भी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा इस चीज को। सेवन पॉइंट फाइव एम एम का थिकनेस है जो कि काफी पतला सा फोन है और एक सौ इकहत्तर ग्राम इस फोन का वेट है जो कि एक अच्छा लाइट वेट फोन कह सकते हैं। इस फोन का बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन वगैरह जो है ना काफी खूबसूरत सा मिलेगा। इसमें I P sixty eight का रेटिंग देखने को मिलेगा। सिंपल लैंग्वेज में कहे तो ये वाटर प्रूफ फोन है। इसमें हेडफोन जैक नहीं मिलेगा, ना ही एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन मिलेगा। फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। ये फोन प्योर स्टॉक एंड्रॉइड के साथ आता है जो कि रन करता है एंड्रॉइड थर्टीन पर। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें दो साल का एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा, यानी कि एंड्रॉइड फोर्टीन एंड्रॉइड फिफ्टीन का अपडेट इसमें आपको मिल जाएगा। तो आइए फिर बात कर लेते हैं आखिरी में इस फोन का प्राइस का। तो इस फोन को लेने के लिए फिलहाल के टाइम पे आपको देना पड़ेगा उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया, यानी कि तीस हजार रुपया इस फोन का भी प्राइस है। तो अगर आप इस फोन को भी लेना चाहे तो ले सकते हैं, अदरवाइज चलिए वीडियो में आप थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का। अगर आपको तीस हजार रुपया में कोई लेटेस्ट स्मार्टफोन चाहिए तब आप ले सकते हैं Samsung Galaxy F fifty four five G को। और फीचर्स भी इस बजट के अकॉर्डिंग एकदम तगड़ा लेवल का मिलेगा। तो क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है, चलिए डिटेल्स में एक्सप्लेन कर लेते हैं इस फोन का फीचर्स को। ये फोन भी पॉलीकार्बोनेट बॉडी के ही साथ आता है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। एट पॉइंट फोर एम एम का थिकनेस एंड एक सौ निन्यानवे ग्राम इस फोन का वेट है। डिजाइन वाइज ये फोन दिखने में खूबसूरत लगता है और वेट और थिकनेस भी एवरेज टाइप का है, तो ये चीज बढ़िया है। इसमें थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला हेडफोन जैक नहीं मिलेगा। हाइब्रिड स्लॉट दिया गया है जिससे आप दो सिम या फिर एक एक सिम एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। इसमें फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो वन वाई फाइव पॉइंट वन के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड थर्टीन पर बेस है। तो चलिए अब बात करते हैं इस फोन का कुछ मेन मेन फीचर्स का। इस फोन के पीछे के साइड तीन कैमरा मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल का है, second camera ultra wide camera है जो कि 8 मेगापिक्सल का है, थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा जो है ना वो 32 मेगापिक्सल का है। मेन कैमरा का 1.8 का अपर्चर है एंड उन्हीं में ओआईएस का भी सपोर्ट मिलेगा और पीछे का कैमरा से मैक्सिमम 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर। इस बजट के हिसाब से कैमरा इस फोन का सही है। अब बात करते हैं इस फोन का परफॉर्मेंस का, तो इनमें सैमसंग का अपना ही प्रोसेसर लगा हुआ है एक्सिनोस 1380 वाला, जो कि यह एक 5G processor है एंड यह प्रोसेसर 5 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है। पावर एफिशिएंट प्रोसेसर है और लगभग 5 लाख के आसपास अंतुतु स्कोर भी है, जो कि इस बजट के हिसाब से स्कोर ठीक है। प्रोसेसर इस फोन का डिसेंट टाइप का मिलेगा। बैटरी की बात करेंगे तो इनमें सिक्स थाउजेंड एमएच का बैटरी मिलेगा, जो कि सपोर्ट करता है 25 वाट का चार्जर को। बैटरी नो डाउट इस फोन का काफी बढ़िया है, आपको अच्छा खासा बैकअप दे देगा, बट चार्जिंग में हल्का फुल्का टाइम ले सकता है। डिस्प्ले की बात करेंगे तो इसमें 6.7 इंच का full HD plus super AMOLED display देखने को मिलेगा, जिसमें 120 हर्ट्ज का higher refresh rate and 240 hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है और 800 नीट्स का ब्राइटनेस भी है। डिस्प्ले सुपर एमोलेड मिल रहा है तो अच्छी बात है एंड ब्राइटनेस स्मूथनेस वगैरह भी इस फोन का सही है। रैम स्टोरेज की बात करेंगे तो इसमें आठ जीबी का रैम एंड दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और आप मैक्सिमम वन टीबी तक का मेमोरी को इसमें लगा सकते हैं। प्राइस की बात करेंगे तो इसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया है, यानी कि नेट तीस हजार रुपया है। अगर आपको तीस हजार रुपये में कोई अच्छा लेटेस्ट स्मार्टफोन चाहिए तब आप इस फोन को भी ले सकते हैं। वैसे हमारे लिस्ट में और भी फोन है, इसलिए आप इधर उधर मत जाइएगा, वीडियो को पूरा देखिए, तब आप समझ पाइएगा कि कौन सा फोन आपको लेना चाहिए। खैर चलिए वीडियो में अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का। तो अपने लिस्ट में अब आता है नथिंग फोन वन। ये फोन थोड़ा सा पुराना जरूर हो गया है, बट अगर आप चाहे तो अभी भी इस फोन को ले सकते हैं। फीचर्स वगैरह इस फोन का तगड़ा लेवल का मिलेगा। तो क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है चलिए जानते हैं डिटेल्स में। स्टार्ट करते हैं इस फोन का बिल्ड क्वालिटी से ही। फोन का बैक साइड जो है ना वो ग्लास का बना हुआ है एंड एल्यूमिनियम का फ्रेम है। एट पॉइंट थ्री एमएम का थिकनेस एंड एक सौ चौरानवे ग्राम इस फोन का वेट है। वेट और थिकनेस इस फोन का भी एवरेज टाइप का ही है एंड इस फोन का डिजाइन वगैरह को आप देखे ही होंगे। इस फोन का डिजाइन कुछ अलग ही दिखता है। इसमें भी थ्री पॉइंट फाइव एमएम वाला जैक नहीं मिलेगा, एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन इसमें भी नहीं है। स्टूडियो स्पीकर्स मिलेगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो नथिंग ओएस के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस है। और सबसे अच्छी बात है कि इसमें तीन साल तक एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा और चार साल तक सिक्योरिटी पैच अपडेट भी मिलेगा। तो ये चीज जो है ना इस फोन का काफी बढ़िया है। तो आइए बात करते हैं इस फोन का कुछ मेन मेन फीचर्स का। अब इस फोन में ना 6.55 इंच का full HD plus flexible OLED display देखने को मिलेगा, जिसमें 120 हर्ट्ज का higher refresh rate and 240 hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। 1200 नीट्स का पीक ब्राइटनेस दिया गया है एंड इसके ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा। डिस्प्ले भी इस फोन का काफी बढ़िया लगता है देखने में, तो डिस्प्ले ब्राइटनेस स्मूथनेस वगैरह इस फोन का बढ़िया मिलेगा। अब बात करते हैं इस फोन का कैमरा का, तो इस फोन के पीछे के साइड दो कैमरा मिलेगा। मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा भी 50 मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा वो 16 मेगापिक्सल का है। मेन कैमरा में सोनी MX766 वाला सेंसर लगा हुआ है एंड सेकंड कैमरा में सैमसंग का सेंसर लगा हुआ है और सेल्फी कैमरा में सोनी MX471 वाला सेंसर लगा हुआ है। मेन कैमरा का 1.8 का अपर्चर है एंड उन्हीं में OIS EIS का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। पीछे का कैमरा से मैक्सिमम 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 FPS पर एंड 1080p पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 FPS पर एंड 60 FPS पर। कैमरा जो है इस बजट के हिसाब से तगड़ा लेवल का मिलेगा। अब बात कर लेते हैं इस फोन का परफॉर्मेंस वगैरह का तो, तो इनमें Qualcomm Snapdragon 778G plus वाला चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि ये भी 5G processor है एंड यह प्रोसेसर 6 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है और लगभग 6 लाख के आसपास अंतुतु स्कोर भी है। प्रोसेसर जो है ना इस बजट के हिसाब से बढ़िया ही मिलेगा। अब बात करते हैं इस फोन का बैटरी का तो, तो इसमें चार हजार पांच सौ एम एच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है 33 वाट का चार्जर को। अब बात करते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का तो इसमें आठ जीबी का रैम एंड दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। इसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे तीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया है। इस फोन का बेस वेरिएंट भी आता है जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया है। इस फोन का टॉप वेरिएंट भी आता है बारह दो सौ छप्पन जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे छत्तीस हजार के आसपास में है। तो आप अपने बजट एंड रिक्वायरमेंट के हिसाब से देख लीजिएगा वेरिएंट को। चलिए वीडियो में अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का। अपने लिस्ट के आखिरी नंबर पे आता है पोको की तरफ से पोको F5 5G। देखिए अभी के टाइम पे कोई ब्रांड सबसे ज्यादा बदनाम है तो वो है पोको। भाई इसके फोन में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होता है मदरबोर्ड का। मेरे पास भी आए दिन ऐसा कमेंट आता ही रहता है, लेकिन ऐसा सभी फोन में नहीं होता है, कुछ फोन में होता है कुछ फोन में नहीं भी होता है। बट इस फोन में इस बजट के हिसाब से जो फीचर दिया गया है ना वो एकदम तगड़ा लेवल का है। इस बजट वाले बहुत कम ही फोन में ऐसा फीचर्स देखने को मिलेगा। तो क्या स्पेसिफिकेशन है इस फोन का, चलिए जानते हैं डिटेल्स में। तो ये फोन जो है ना पॉलीकार्बोनेट बॉडी के ही साथ आता है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है, सेवन पॉइंट नाइन एट एम का थिकनेस है और एक सौ इक्यासी ग्राम इस फोन का वेट है। ये फोन जो है ना पतला एंड लाइट वेट फोन है और डिजाइन वाइज ये फोन दिखने में भी काफी खूबसूरत सा लगता है। बाकी बात इसमें थ्री पॉइंट फाइव एम वाला हेडफोन जैक मिल जाएगा, जो कि ये चीज इस बजट वाले बहुत कम ही फोन में देखने को मिलता है ऐसा। इसमें हाइब्रिड स्लॉट मिलेगा, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। और यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो एम आई वाई फोर्टीन के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड थर्टीन पर बेस है। चलिए आइए फिर बात करते हैं इस फोन का कुछ मेन मेन फीचर्स का। अब इसमें सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच का full H D plus AMOLED display देखने को मिलेगा, जिसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का higher refresh rate and two forty hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। वन थाउजेंड नीट्स का पीक ब्राइटनेस एंड इसके ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा। डिस्प्ले जो है इस फोन का बढ़िया है एंड ब्राइटनेस स्मूथनेस वगैरह भी सही है। कैमरा की बात करेंगे तो इस फोन के पीछे के साइड जो है ना तीन कैमरा मिलेगा। मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है, थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है जो कि मैक्रो सेंसर है और सेल्फी कैमरा जो है ना वो 16 मेगापिक्सल का है। प्राइमरी कैमरा का 1.7 का अपर्चर है और आप पीछे का कैमरा से मैक्सिमम 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर और रियर एंड फ्रंट कैमरा से टेन एटी पर भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर एंड सिक्सटी एफपीएस पर। और हाँ, प्राइमरी कैमरा में ओआईएस का भी सपोर्ट मिलेगा। तो नो डाउट इस बजट के हिसाब से कैमरा जो है ना इस फोन का काफी बढ़िया भी है। अब बात करते हैं इस फोन का परफॉर्मेंस वगैरह का, तो इसमें Qualcomm Snapdragon seven plus gen two वाला चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि यह प्रोसेसर फोर नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है, यानी कि पावर एफिशिएंट प्रोसेसर है। इस फोन का प्रोसेसर जो है ना तगड़ा लेवल का मिलेगा, जिससे आप अच्छा खासा गेमिंग इस फोन में कर सकते हैं। इनमें L P D D R फाइव का रैम एंड यूएफएस 3.1 का स्टोरेज टाइप भी देखने को मिलेगा। तो प्रोसेसर नो डाउट बढ़िया है। अब बात करते हैं इस फोन का बैटरी का, तो इसमें जो है ना पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है सिक्सटी सेवन वाट का चार्जर को। ये चार्जर आपके फोन को नो डाउट फास्ट चार्ज करके दे देगा। रैम स्टोरेज की बात करेंगे तो इसमें आठ जीबी का रैम एंड दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। और हाँ, इसमें I P fifty three का रेटिंग भी देखने को मिलेगा। तो चलिए आइए फिर बात कर लेते हैं आखिरी में इस फोन का प्राइस का। तो ये फोन दो वेरिएंट में आता है। बेस वेरिएंट को लेने के लिए यानी कि आठ दो सौ छप्पन वाले वेरिएंट को लेने के लिए फिलहाल के टाइम पे आपको उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया देना होगा, यानी कि तीस हजार रुपया इस फोन का प्राइस है। इस फोन का टॉप वेरिएंट भी आता है बारह दो सौ छप्पन, जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे चौंतीस हजार रुपया है। तो अगर आप इस फोन को लेना चाहते हैं तो आप अपने बजट के हिसाब से वेरिएंट को चूज कर सकते हैं। तो इस video में मैंने आपको पांच सबसे बेस्ट smartphone को बता दिया है जिसे आप खरीद सकते हैं अभी के टाइम पे तीस हजार या फिर तीस हजार के अंडर में। आप अपने बजट एंड रिक्वायरमेंट के हिसाब से इनमें से किसी को भी ले सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और ऐसा ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।